मंगल दोश से डरे नहीं क्या आप जानते हैं कि मंगल दोश के जातक होते हैं पराक्रमी और सफल पहले पहचाने लक्षन और फिर जोतिश से मिलकर करें आसान उपाए कुंडली में मंगल दोश होने से विवा में देरी होती है या दामपत्य जीवन में परिशानी आती है इसलिए विवा से पहले वरवधु के कुंडली का मिलान करना जरूरी होता है मांगलिक दोश के जातक बहुत पराक्रमी कर्मट और प्रशास्तिक पदों पर सफलता प्राप्त करते हैं तो अगर आप मांगलिक हैं तो घबराने की बजाए इन उपायों को अपनाएं तो आईए जानते हैं जोतिशी से प्रसनाप ने किया बहुत दिनों से मैं भी सोच रहा था इस मंगला मंगली दोस्त पर कुछ कहूं जन्ता को अपने जो हमारे कलिंग हैं जो हमारे जोतिस विद्या से समंधे जुड़े हुए हैं उन्हें यह बाते उन तक मैं पहुंचाओं यह प्रसनाप जब बच्चे का जन्म होता है उसी टाइम में जो लोग हमसे कुंडली बनाने आते हैं या किसी पंडित जी के पास मढला मंगली इस डर को मैं निकालना चाहता हूं बच्चे के जन्म्होप्रांद आगर कुंड़ली में मंगल दोस निकलता है तो इससे कोई वाद नहीं मंगल को होता लागता है है साथ कहता है जब कुंड़ली के पर्थम भाव में मंगल हो तो मंगला दोस लगता है अब है क्या यह मंगला दोस केवल हानी देने के लिए ही लोगों की कुंडली में आता है कि लाब देने के लिए मंगला दोस का अर्थ है कि अगर आपके बच्चे को अगर है तो समझे कि विधाता आपके बच्चे को एक ऐसा इंटी बायोटिक दे चुका है उसके सरीम में जो की उसे करमठ तेजस्वी जिद्दी और महा प्राक्रमी बनाएगा क्या यह जो तत है यह खराब है कि अच्छा है यह सभी तत अच्छा है लोगों को उचाई पर जाने के लिए यह सभी तत उनके सरीर में विधमान रहना जरूरी है जिसके अंदर पौरूस नहों जिस महिला के अंदर करमठता नहों कुछ करने का जुझारूपन नहों तो वह अपने जीवन में क्या करेगा तो यह मंगला मंगली दोस जो है यह अच्छा है बुरा नहीं है हाँ इसकी परधानता मुख्य रूप से बिवाह के समय में देखी जाती है काहे जो एक्टीव है जो तेजस्वी है उसका विवाह अगर हम बोतला से कर देंगे या बोतली से कर देंगे तो दोनों में शामञेस नहीं बैठेगा लोहा को तो लोहा ही काट सकता है जो तेज है तरार आदमी है जो यक्टीव है तो उसको वैसे ही वैक्ती से वैसे ही लड़की से उसके साथ विवाह किया जाए जो कि उसका दामपत्य जीवन सुखमे रहे एक दुसरे को समझे अगर एक जिद्धी है तो दुसरा को भी जिद्धी भी हो जाएगा औरती कुंडली लेकर के मंगल की डरने की जुरत नहीं है इसका बहुत सारा परिहार है मंगल पर्थम भाव में चतूर्त भाव में दौधस भाव में यह लापरत रहता है परंक्तू सब्तम और अश्टम का मंगल अगर हो तो यह जादे प्रभाव साली होता है जहां तक कुंडली में केबल पर्थम, चतुर्थ, सब्थम, अश्टम और 12 वहाव के मंगल को देख करके मंगला कह देते हैं, ऐसा नहीं है, मंगला दोस्ट निरस्ट का लगवग एक हजार फर्मूला है, जो फर्मूला आपकी जन्व कुंडली में 2-4-5 मिल ही जाएगा, तो मंगला दोस्ट निरस्ट भी रहता है, नहीं, मंगला दोस्ट देखने के लिए, सबसे पहले, हमें एक चीज और ध्यान में रखनी हो, सास्त्र यह भी कहता है, कि अगर पाप गरह, एक चार, साथ, आठ, बारह भाव में अगर मौजूद हो, तो वह भी मंगला दोस्ट के त टीट करता है, तो पापगरह है क्या, पापगरह है राहू, केतु, सूरी, यह सभी पापगरह है, सनी, पापगरह है, तो मंगल अगर पर्थम भाव, चतुर्द भाव, सब्तम भाव, अश्टम भाव, और द्वादस भाव में है, अगर लड़का या लड़की की कुंडली म में पापग्राव में अगर मौझूद है तो उसे मंगला दोस्त नहीं लगी गा कि वह की समान टीट करता है सास्त यह भी कहता है सनी बत राहू राहू सनी जब एक समान है उसी प्रकार पाप गरह जगर पर्तम भाव चतुर्थ भाव सब्तम भाव में रहने से वह भी मंगला के समान इंट्रीट करता है तो मंगला दोस्तों निरस्त हो गया इसकी साथ सबसे एक दो फर्मुला मैं आपको बता देता हूं कहता है मंगल अगर सो रासी पर हो सो रासी मतलब अपने घर में हो एक हंक और आठ हंक उसका अपना घर है मंगल अगर गुरू के साथ हो गुरू अगर केंद्र में बैठे हो इसके साथ साथ चंद्रमा भी केंद् लोगों में यह कहने की बात है कि आपका बेटा में ठाला है तो आप उसे प्रशाश निक से लिए पुलिस सेवा में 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 हमें आ वोत्त तुब जाएगा एंदर उड़िऔर उड़िण भान होते हैं वह ने जो तो आप उसे किस तरह से परवरिष करते हैं किस तरह से उस बच्चे का क्या करते हैं पढ़ाई खाई करते हैं कैसा इंभारोमेंट देते हैं यह गार्जन पर डिपेंड हैं अगर आप उसके उसके तेज़पन को निगेटीव डियरेक सरमे जाएं मां तु तो आप उसे गलत डायक्श्ण लेगा अगर आ उसको बचाने के लिए चलरफ़ाई जाएगा Aunt आप उसे मारने समहाल दिखाते हैं कि समहाल ने दिखाते हैं यह आप पड़ने लुपर हैं तो मंगला मंगली दोस्त अच्छा है जातका। खराम नहीं है बहुत अच्छा है अज मैं मंगला मंगली के बारे में कह रहा हूं कि अगर आपके बच्ची का जन मांगलिक दोस में हुआ है तो आप कौंडली लेकर के मेरे पास आई ये मैं विसलेशन करूंगा कि कहां तक वो मांगलिक दोस पुर्ण है और कहां तक वो लाप्रद है अगर दोस उसमें लिखा गया है मांगलिक दोस तो दोस पुर्ण वो अवस है पर कब हर हमेशा तो नहीं मांगलिक दोस को देखने के लिए मंगल की डिकरी देखी जाती है मंगल किस भाव में बैठे हुए है वो देखी जाती है मंगल किस भाव में किस अंक पर बैठे हुए है वो देखी जाती है मंगल का किसके किसके साथ यूती है वो देखी जाती है मंगल का त्रिष्टी कहां कहां पर रही है मंगल का तिन दिष्टी है चार साथ और आठ ये तीन भाव को मंगल देखते हैं तो किस-किस भाव को वो देख रहे हैं मंगल अगर अपने रासी को देख रहा है तो सास्त कहता है कि अपने घर को कोई नहीं उजारता है तो क्या मंगल वहानी कारक होंगे कि लापरद होंगे मंगल अगर अपने दुस्मन के घर को देख रहा है तो दुस्मन को तो हर कोई उजाड़ना चाहता है दुस्मन से तो हर कोई दूर रहना चाहता है वहाँ पर मंगल की दिश्टी देखी जाएगी कि नहीं यह मंगल किसको प्रिशान करेगा तो ऐसे बहुत सारे तत्य है मांगलिक दोस्त के विचारों पर जो की बढ़न अगर किया जाए तो घंटे दो घंटे क्या कई महने लग जाएंगे फिर भी जो तत्य है समाप्त नहीं हो सकती मंगला मंगली दोस्त जानने के लिए लोगों को कुंडली मिलान करना पड़ता है वो विकप्त वैवाहिक जीवन जब प्रारंब होने लगे उस टाइम में आप पंडित जी से योगी पंडित जी से कुंडली मिला कर देख ले कि पंडित जी यह मंगली को दोस्त कहां तक हमार बच्चे के उपर प्रभाव डालेगा कि क्या करेगा यह मांगला मंगली दोस्त जो लड़का पक्ष यह लड़की पक्ष है दोनों को मिला करके देखा जाता है केवल एक पक्ष को देखकर कि आप उसके भविस का बढ़नन नहीं कर सकते हैं अच्छा इसके क्या कुछ कूप कूप प्रभाव होते हैं अगर बच्चा हमारा बदमास निकल जाए तो उसका कूप प्रभाव है कि वह समाज को जीने नहीं देगा समाज मसोबनी यह काम करेगा उसी प्रकारी अभी है अगर मांगलिक दोस्त का परिहार नहीं है कुंडली में तो दामपत्य जीवन में तन करना चाहेगी जो उसके लिए इसे बहुत सारे तत्य हैं जो कि मंगला मंगली दोस्त को सांती करवा करके उसके प्रभाव को कम किया जाता है लोकल 18 के लिए पूर्णिया से विक्रम कुमार जहा की रिपोर्ट इस वीडियो में दी गई जानकारी जोतिश अचार्य अनुसा है लोकल 18 इसकी पुष्टी नहीं करता है